नमस्कार मेरे मित्रों, मैं ankit kesharwani आपका अपने इस YouTube channel ankit-TheKesharwani में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि modicare ने अपना लॉयल्टी कूपन रिडीम करने का क्राइटेरिया में बदलाव कर दिया है, जिसके तहत आप 30% बीवी से नीचे वाले प्रोडक्ट भी ले सकते हैं। लेकिन मुद्दा ये है कि जब हम ऑनलाइन शॉपिंग करेंगे तो हम कैसे पता करें कौन से सामान लिए जा सकते हैं, कौन से सामान नहीं लिए जा सकते हैं। आज मैं आपको लाइव डेमो के माध्यम से बताने जा रहा हूं बहुत ही सरल शब्दों में कि कैसे आप सिर्फ एक सेकंड में पता लगा सकते हैं कि कौन से सामान लॉयल्टी कूपन से आप ले पाओगे या कौन से सामान नहीं ले पाओगे। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो प्रोसेस मैं बताने जा रहा हूँ वो modicare एप्लीकेशन में नहीं है, मतलब modicare के मोबाइल एप्लीकेशन में नहीं है। आपको करना क्या है कि अपने मोबाइल के ब्राउज़र से आपको modicare डॉट कॉम खोलना है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं लाइव स्टेप एक एक करके। तो अभी मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं गूगल क्रोम खोल रहा हूं। गूगल क्रोम खोलने के बाद मैं, मैं सर्च करूंगा modi care डॉट कॉम। आप भी सर्च कर सकते हो modi care डॉट कॉम, आप सर्च कर सकते हो modi care डॉट कॉम सर्च करेंगे तो आपको ये पेज खुलता हुआ दिखेगा। आपको अब क्या करना है, अपने अकाउंट से लॉगिन करना है। जो आपको M C A number password मिला होगा वो M C A number password use करके आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना है। तो साइन इन पे आप क्लिक करिए। साइन इन पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये एक पॉपअप आएगा जहां पे आपको अपना एम सी ए नंबर डालना है और आपको अपना पासवर्ड डालना है। तो चलिए मैं अपना एम सी ए नंबर डाल देता हूं और मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूं। आप अपना पासवर्ड डाल दीजिएगा। और यहाँ पे कंपनी एक कैप्चा पूछ रही है कि वन प्लस थ्री कितना होता है, आप आंसर दे दो कि भैया 4 होता है और फिर लॉगिन बटन पे क्लिक कर दीजिए। लॉगिन बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको ये पेज ओपन होता हुआ दिखाई देगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि आप पता कर लो कि आपका कितने रुपए का कूपन बना हुआ है, वो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। उसके लिए क्या करना है आपको, ये जो ऊपर 3 पड़ी हुई डंडियां दिख रही हैं इसको हम लोग हमबर्गर मेनू बोलते हैं, मेनू बार बोलते हैं। इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आप आइए एम वैलेट ऑप्शन पे। एम वैलेट ऑप्शन पे आप coupon slash O T P summary पे क्लिक करिए। यहां पे क्लिक करेंगे तो आपको कंपनी ने जितने भी आज तक कूपन दिए हुए हैं उसकी सारी जन्म कुंडली आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो आप अपना चेक कर लीजिएगा कि आपका लॉयल्टी कूपन, नया लॉयल्टी कूपन के हिसाब से कितना कूपन जनरेट हुआ है। अगर 60 पीवी की शॉपिंग किया होगा तो 600 रुपए का कूपन जनरेट हुआ है। तो यहाँ पे मेरा कूपन जनरेट हुआ है, मैंने चेक कर लिया है। तो कूपन आपने चेक कर लिया। अब कूपन चेक करने के बाद हमें करनी है शॉपिंग। अब शॉपिंग कैसे करेंगे और कैसे पता करेंगे कि कौन-कौन से सामान ले सकते हैं, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको मेनू बार पे फिर से क्लिक करना है। मेनू बार पे क्लिक करने के बाद आपको ऑर्डर्स का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक करिए। ऑर्डर्स का ऑप्शन जहां पे दिख, दिख रहा है उस पर क्लिक करने के बाद आप बिलिंग ऑप्शन पे क्लिक करिए। बिलिंग ऑप्शन क्लिक करने के बाद आपको ये पेज दिख जाएगा। ये हमारा modicare का ऑनलाइन सामान ऑर्डर करने का पोर्टल है और ऑनलाइन सामान वही लोग ऑर्डर कर सकते हैं जिनका modicare में केवाईसी अप्रूव हो रखा होगा। चलिए अब यहाँ पे मैं क्या समझ सेलेक्ट करता हूँ, प्रोडक्ट व्यू ग्राफिकल सेलेक्ट करता हूँ और सेल्फ ऑर्डर करना है तो मैं अपना ही ऑर्डर रखा हुआ हूँ। शिपिंग एड्रेस पे आप क्लिक करके अपना एड्रेस सेलेक्ट कर सकते हैं, जो एड्रेस पे आपको सामान मंगाना है। कोरियर मोड सेलेक्ट कर लीजिए, डिलीवरी मोड में कोरियर और वेयर हाउस सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ से वेयर हाउस सेलेक्ट कर लीजिए, गाजियाबाद आपका आपके सिटी के अकॉर्डिंग वेयर हाउस दिखाएगा। अब आपको करना क्या है, ऊपर नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन क्लिक करने के बाद आपको ये पेज दिखेगा। अब सबसे बड़ा चीज जानना है कि कौन से प्रोडक्ट हम कूपन से ले सकते हैं, वो कैसे जाने। समझ लीजिए मैं जाता हूं, मान लो फूड एंड बेवरेज पे जाता हूं कि फूड एंड बेवरेज सेक्शन के अंदर कौन-कौन से सामान हम लॉयल्टी कूपन के तहत ले सकते हैं, कैसे पता करें। बहुत ही सिंपल तरीका है। आपको दिख रहा है, आपको दिख रहा है, आप देखिए मैं आपको दिखा रहा हूं। ये चटपटी आम कैंडी दिख रहा है आपको, कच्चा आम कैंडी की फोटो दिख रही है। इसके ऊपर एक हरा कलर का दिख रहा है, उसमें क्या लिखा हुआ है, लॉयल्टी रिडेम्पशन। यस, इसका मतलब क्या हुआ, जिस भी प्रोडक्ट के आगे आपको हरे कलर में यस दिखे, लॉयल्टी रिडेम्पशन यस दिखे, इसका मतलब यह हुआ कि यह प्रोडक्ट आपके लॉयल्टी कूपन से रिडीम हो सकता है। कोई समस्या लेने की बात नहीं, आप इसको ऐड कर लो, ये लो। जैसे मैं ऐड करना कैसे, क्वांटिटी पे क्लिक करके मान लो मुझे 5 क्वांटिटी चाहिए, 5 नहीं मुझे एक क्वांटिटी चाहिए, मुझे एक क्वांटिटी चाहिए, क्योंकि लॉयल्टी कूपन के तहत आप पर पीस से ज्यादा आप कोई भी सामान नहीं ले सकते, इस चीज को याद रखिएगा। हर प्रोडक्ट आप सिर्फ एक पीस ले सकते हो। तो मैंने ऐड टू कार्ट किया, ऐड टू कार्ट किया तो प्रोडक्ट वहां पे ऐड हो गया कार्ट पे। और देखते हैं क्या-क्या सामान ले सकते हैं, क्या-क्या सामान नहीं ले सकते। देखिए सब में अब आपको यस यस दिख रहा है। modi care का चावल भी ले सकते हो आप, modi care का चावल भी लॉयल्टी कूपन से ले सकते हैं। चलिए एक जगह मैं आपको नो दिखाता हूं जो modi care ने ऑलरेडी बताया हुआ है, नो क्या है उसको मैं आपको दिखाता हूं। चलिए नो नो, यह भी सब में यस दिखा रहा है, सब में यस दिखा रहा है कि सारी चीजें ले सकते हो, सारी चीजें ले सकते हो। अभी भी यस दिखा रहा है, यस यस, सब कुछ में यस दिखा रहा है। अभी मैं घी का सेक्शन देख रहा हूं, ये देखिए घी, modicare loyalty coupon से आप घी नहीं ले सकते हैं। तो अगर घी की क्वांटिटी हम ऐड करने की कोशिश करेंगे ऐड हो जाएगा, लेकिन लॉयल्टी coupon apply नहीं करने देगा। बाकी आप चाय पत्ती ले सकते हैं, तो मान लीजिए मैंने चाय पत्ती ऐड कर दी। ये तो एक सेक्शन हो गया। ऐसे आप पता कर लोगे कौन कौन से सामान आप ऐड कर सकते हो, कौन कौन से नहीं ऐड कर सकते। चलिए मान लेते हैं कुछ हम लोग पर्सनल केयर सेक्शन से जाते हैं, कुछ पर्सनल केयर से हम लोग सामान ऐड कर लेते हैं। जहां पे आपको आउट ऑफ स्टॉक लिखा हुआ दिखे तो ये प्रोडक्ट modicare के स्टॉक में अवेलेबल नहीं है। मान लीजिए मुझे शैम्पू लेना है तो शैम्पू ले लीजिए, ठीक है। मान लीजिए आपको लेना है बेबी शैम्पू तो आप बेबी शैम्पू ले लीजिए, ठीक है। बेबी शैम्पू ले लिया, ठीक है। बेबी शैम्पू लेने के बाद मान लीजिए आपको ये पाउच वाला शैम्पू लेना है तो आप पाउच वाला शैम्पू ले लीजिए, है ना। पाउच वाला शैम्पू लेने के बाद मान लीजिए आपको लेना है पाउडर लेना है तो आप पाउडर भी ले सकते हैं, जो जो आपको लेना हो ले सकते हैं। मंजन लेना चाहे तो आप मंजन ले लीजिए, क्योंकि इसमें यस लिखा हुआ है। तो जितने भी प्रोडक्ट आपको ऐड करने हैं अपने कूपन के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करिएगा। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आप इसको नीचे सरकाइएगा। नीचे सरकाने के बाद आपको टोटल प्रोडक्ट का प्राइस दिखेगा आठ सौ इकतीस रुपए। एक चीज याद रखना, छह सौ रुपए का कूपन लगाने के बाद जितना भी आप ज्यादा सामान खरीदोगे उसमें आपको ना ही बीवी मिलेगा ना ही कुछ पीवी मिलेगा। तो आप कोशिश करिएगा कि छह सौ एक रुपए, छह सौ दस रुपए, छह सौ पचास रुपए में आप अपना सामान की ही लिस्ट बनाए। तो यहाँ पे देखिए आठ सौ इकतीस रुपए दिख रहा है, तो मैं कुछ सामान हटा देता हूँ। नहीं भैया हटा दो, मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें बीवी पीवी नहीं मिलने वाला है। मुझे छह सौ के आसपास का प्रोडक्ट बनाना है, छह सौ के आसपास का। ये देखिए ये लगभग लगभग पाँच सौ तेईस रुपए का हो गया, पाँच सौ तेईस रुपए का हो गया। तो कुछ और प्रोडक्ट हम ऐड कर लेते हैं, कुछ और प्रोडक्ट ऐड कर लेते हैं यहाँ से चल के। चलिए हम यहाँ से चल के सोप ऐड कर लेते हैं। हम यहाँ से सर्च कर लेते हैं कि भैया हमें साबुन दे दो। साबुन हम सर्च करेंगे। साबुन सर्च करने के बाद मान लो यहाँ पे ये एक साबुन दिखा रही है, गलत दिखा रहा है, modicare के पास बहुत सारे साबुन है, ये पूरे साबुन की लिस्ट नहीं दिखा रहा, तो आप पर्सनल केयर सेक्शन में जाके साबुन ले सकते हैं। तो जैसा आपने प्राइस किया, ये देखिए सात सौ छह रुपये दिखा रहा है, मैं एग्री करता हूँ सात सौ छह रुपये। उसके बाद आप नेक्स्ट पे आइए। नेक्स्ट पे आने के बाद अगर आप कूपन अप्लाई करना चाहते हैं तो गो विदाउट ऑफर जाइएगा, रिपर्चेस प्रोग्राम मत सेलेक्ट करिएगा, नहीं तो कूपन नहीं अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करिए, फिर ओके पे क्लिक करिए। अब यहां पे आपको एक कॉलम दिख जाएगा एडजस्ट कूपन। एडजस्ट कूपन पे अब आप क्लिक करिए। एडजस्ट कूपन पे क्लिक करिए तो ये आपको छह सौ रुपए का लॉयल्टी प्रोग्राम वाला कूपन दिख रहा है, आपको ये अप्लाई करना है। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, कंपनी ने यहां पे बता दिया कि आपको कोई भी बीवी पीवी नहीं मिलेगा। ओके पे क्लिक कर दिए। एक चीज याद रखिएगा, अगर आपने 30 पीवी की शॉपिंग कर ली होगी तभी ये छह सौ रुपए का कूपन आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो नहीं अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए छह सौ रुपए का जैसे ही मैंने अप्लाई किया तो मेरे मोबाइल पे ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है, उसके बाद अप्लाई कूपन पे क्लिक करना है तो आपका सामान में कूपन लग जाएगा और छह सौ रुपए कम हो जाएगा, छह सौ रुपए कम हो जाएगा। ठीक है, तो आपको करना क्या है, आप इसी तरह लाइफ, इसी तरह आप अपने कूपन को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको एक क्विक जानकारी देनी थी कि कैसे आप पता कर सकते हो कौन से प्रोडक्ट ले सकते हैं, कौन से प्रोडक्ट नहीं ले सकते हैं, कैसे हम कूपन अप्लाई करेंगे, कैसे हम प्रोडक्ट सेलेक्ट करेंगे। I hope आपको सारी जानकारी पता चल गई होगी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या अब आप क्लियर हो कि आपको कैसे सामान खरीदना है। बाकी अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने टीम के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।